Facebook Messenger Block And Unblock 2024। तो how to block someone on Messenger and how to unblock someone on Messenger in 2024। तो स्टेप एंड प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना, तो यहाँ पर सबसे पहले आप, आपको मैसेंजर एप्लीकेशन को ओपन करना और यहाँ पर आपको उस फ्रेंड को सिलेक्ट करना है जिसे भी आप ब्लॉक करना चाहते हो। तो एग्जाम्पल के केसेस में एक, एक अननोन स्ट्रेंजर है जिसे मैं ब्लॉक करूँगा आप लोगों के सामने। तो ये एक, ये एक अकाउंट है जिसे मैं ब्लॉक करना चाहता हूँ। जब ब्लॉक करने के लिए आपको बस इसके अकाउंट पर इस तरीके से प्रेस करके रखना है। जैसा आप प्रेस करोगे यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ब्लॉक का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये फर्स्ट ऑप्शन है ब्लॉक करने का। अदरवाइज़ आप उसकी प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करोगे और ऊपर आपको आई बटन देखने को मिल जाएगा, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पर भी नीचे की तरफ भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ब्लॉक का, तो आप डायरेक्टली ब्लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करके सामने वाले पर्सन को ब्लॉक कर सकते हो। तो लेट्स मैं इसे ब्लॉक करो। तो अगर आप इसे ब्लॉक कर दोगे तो इसकी कोई भी एक्टिविटी आपको फेसबुक पे दिखेगी नहीं। तो लेट्स मैंने इसे ब्लॉक कर दिया है। तो ब्लॉक करने के बाद लुक जो है वो ऐसा देखने को मिल जाएगा। अब उसके बाद आप चाहे तो इसे फिर से अनब्लॉक भी कर सकते हो। तो अगर आप ब्लॉक जैसा आप इसे ब्लॉक करोगे और उसके बाद फिर से इसके प्रोफाइल पर अगर आप विजिट करोगे तो इसके प्रोफाइल पर आपको ऐसा वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अनब्लॉक करने के लिए बस आपको अनब्लॉक के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड इसके बाद यहाँ पर आपको अनब्लॉक के ऑप्शन पे टैप करके आप इसे अनब्लॉक कर सकते हो। लेकिन गाइस एक प्रॉब्लम है कि जैसे आप इसे अनब्लॉक करोगे तो आपके फेसबुक जब भी आप इसकी प्रोफाइल पे विजिट करोगे तो आपको डायरेक्टली यहाँ पर एक एरर देखने को मिलेगा जो कि this person is not available. तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। इसके लिए आपको फिर से फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड करना होगा। तो यहाँ पर एक और फ्रेंड जिसे ब्लॉक करूँगा जो कि है माही सेन नाम से, मैं इस पर भी टैप करूँगा और इसके अकाउंट को भी ब्लॉक करूँगा। तो ब्लॉक करने के बाद एक सेकंड तरीका बता रहा हूँ। तो अगर समटाइम्स ऐसा भी होता है कि अगर हम किसी पर्सन को ब्लॉक करते हैं उसके बाद हम उसका प्रोफाइल यहाँ से डिलीट मार देते हैं, राइट। तो जैसे हम डिलीट मारते हैं तो उसका प्रोफाइल हमें मैसेंजर पे दिखता नहीं है। तो ऐसे में अगर आप उस पर्सन को सर्च करोगे तो उसका कोई भी डिटेल आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आप ऐप के साथ ऐसा होता है, अगर आप किसी पर्सन को मैसेंजर पे ब्लॉक करते हो और उसके बाद उसका प्रोफाइल अगर आप डिलीट मारते हो तो सर्च में उसका नाम नहीं आएगा। तो ऐसे में अगर आपको फिर से उस पर्सन को अनब्लॉक करना होगा तो फिर इसके लिए आपको फेसबुक एप्लीकेशन में जाना है और फेसबुक एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको जो ब्लॉकिंग का एक ऑप्शन है वो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आके उस पर्सन को आप अनब्लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो कि जैसे मैंने मैसेंजर पे उसका प्रोफाइल ब्लॉक किया था माही सेन का, तो उस और साथ ही साथ मैंने उसका प्रोफाइल भी डिलीट किया था तो उसका प्रोफाइल मुझे वहाँ पे दिख नहीं रहा था। तो ऐसे में आप डायरेक्टली फेसबुक के इस ब्लॉकिंग वाले ऑप्शन में आ सकते हो और यहाँ से आप उस पर्सन को अनब्लॉक कर सकते हो। अब जैसे आप उस पर्सन को अनब्लॉक करोगे तो अब उसके बाद मैसेंजर पे अगर आप उस पर्सन का नाम सर्च करोगे, नाम तो आपको दिखेगा लेकिन वहाँ पर आपको एक एरर देखने को मिलेगा, this person is not available on Messenger. जैसे कि ये माही सेन नाम की एक पर्सन है, जिसको मैंने सर्च, जिसको मैंने ब्लॉक किया था, लेकिन अभी मैंने उसको फिर से अनब्लॉक किया। जैसे मैंने अनब्लॉक किया तो यहाँ पर भी मुझे इसे अनब्लॉक करना होगा। तो जैसे मैं इसे अनब्लॉक कर दूंगा तो यहाँ पर एक एरर देखने को मिलेगा, this person is unavailable on Messenger. इसका मतलब ये कि आपको इसे फिर से फेसबुक पर जाके आपको फिर से इस पर्सन को फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड करना पड़ेगा। उसके बाद जब उसे वो एक्सेप्ट करेगी तो आपको यहाँ पर ये जो एरर है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सो इसी तरीके से आपको ब्लॉक।